हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिए।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
नमस्कार, सुप्रभात, श्री राधे। बहुत स्वागत। बस महज तीन दिन दूर नववर्ष के प्रवेश में बहुत सारे काम हर किसी को समेटने होंगे। एक नई शुरुआत से पहले पुराने को एक सीमा तक बांधना, यह भी एक बहुत बड़ी बात होती है अपने आप में, जिसके लिए हम सबको बहुत ज़्यादा आत्मविश्वास की आवश्यकता होती है। हमारा कॉन्फिडेंस लेवल ही हमारी जीत को निर्धारित करता है। हमने देखा कि अगर आपकी कुंडली में बहुत अच्छे कॉन्फिडेंस के योग ना हो, आत्मविश्वास के योग ना हो, तो आपके जीवन में पतन के बहुत सारे कारण बन जाते हैं। अभी कुछ ही दिन पहले एक कन्या हमारे पास आई थी कुंडली दिखाने के लिए माता-पिता के साथ, जिसके मतलब सौ पॉजिटिव बताओ खुश, एक निगेटिव उन सौ पॉजिटिव पे भारी। क्या आपको पति अच्छा नहीं मिलेगा? इतना सब बताना था, फिर शादी क्यों करनी? मतलब यह है कहने का कि हम आत्मविश्वास को लड़खड़वा देते हैं, हमारा आत्मविश्वास उखड़ जाता है। गलत है, सरासर गलत है, ऐसा नहीं होना चाहिए। हमें आत्मविश्वास को अपने बिल्कुल लबरेज रखना है, भर के रखना है, जोश में रहना है। मित्रों, एक बात सदैव याद रखिएगा, अगर आपके अंदर का आत्मविश्वास मजबूत है तो आप देर सवेर जीतेंगे ही, ये अंतिम सत्य है। तो आज इसी आत्मविश्वास को बढ़ाने का ब्रह्मास्त्र आपका इंतजार कर रहा है। आप भी इस ब्रह्मास्त्र का इंतजार करें। कैसे बढ़ाएं आत्मविश्वास? अद्भुत प्रयोग, दिव्यतम प्रयोग, विलक्षण प्रयोग और काले तिल का चमत्कार होगा। कैसे होगा, थोड़ा सा इंतजार करिएगा। टिकटॉक पे आप हमें फॉलो कर सकते हैं at the rate astro friend zero eight zero eight. ये आठ हमारा जन्म तारीख है, आठ जून हमारा डेट ऑफ बर्थ है। तो वर्ष क्या सोच रहे थे कि वर्ष भी बता देंगे? अच्छा, आप एक तो चालू हो। <laughs> अभी तो बस सोलहवां लगा है इसी जून में, याद रखिएगा, ये सोलहवां बितबे नहीं करेगा। <laughs> आने वाले पचास साल भी बाद ही सोलह साल के रहेंगे, है ना। चलिए, तो आठ जून, तो एस्ट्रो फ्रेंड जीरो एट ये हमारा इंस्टाग्राम और टिकटॉक की आईडी है। टिकटॉक पे ज़बरदस्त प्यार मिल रहा है, तीस तीस हज़ार व्यूज़ मिल रहे हैं एक मिनट की वीडियो के लिए, मात्र एक मिनट में। और टिकटॉक पे बहुत जल्द हम कुछ बड़े बड़े उपाय भी बताना शुरू करेंगे जो वहाँ के यूथ के लिए रहेगा। और डिट्टो सेम टाइम पर आप हमारे साथ कनेक्ट हो सकते हैं, कहाँ पर? यूट्यूब पे भी, जहाँ पर आप अभी हैं। पंचांग आज का बताते हैं। पौष माह कृष्ण पक्ष अष्टमी, कालाष्टमी भी कहते हैं। kanya राशि का चंद्रमा, उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र सुबह आठ बजकर उनसठ मिनट तक, इसके बाद हस्त नक्षत्र। चंद्रमा का सौभाग्य योग है सुबह नौ बज के नौ मिनट तक, इसके बाद शोभन योग रहेगा। तदनुसार दिनांक उनतीस दिसंबर दिन शनिवार, सैटरडे। शनिवार को राहु काल रहता है नौ बजे से लेकर के दस बजकर तीस मिनट तक, और गुलिक काल का समय सुबह छह बजे से सात बजकर तीस मिनट तक। राहु काल में कोई भी शुभ काम की शुरुआत नहीं की जाती और गुलिक काल में किसी भी नए और शुभ काम की शुरुआत आप कर सकते हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं आज के भविष्यफल की। बताते हैं mesh से लेकर के meen तक वालों के लिए आज का पूरा दिन कैसा बीतने वाला है, कितना भाग्य साथ देगा। और हां, आप सब अपने अपने आत्मविश्वास को बढ़ाने के लिए आज का ब्रह्मास्त्र जरूर देखिए। mesh राशि, mesh वालों के लिए आज के दिन थोड़ा सा आलस्य से सामना करना पड़ सकता है। हो सकता है कि आलस्य से बहुत ज़्यादा परेशान करे, जिसकी वजह से आप खुश ना रह सकें। तो कुछ काम आज आपके अधूरे रह सकते हैं, पेंडिंग पड़ सकते हैं और ज़मीन जायदाद के भी मामलों में आज कुछ उलझ सकते हैं। शनिवार का दिन आज का आपका बहुत अच्छा नहीं जाने वाला है। आज छठे भाव से चंद्रमा संचरण कर रहा है, लिहाजा गुप्त शत्रु भी पनप सकते हैं। शिक्षा में मन विद्यार्थियों का कम लगेगा। क्या विशेष करना चाहिए आज के दिन? सरसों का तेल आज अपने सभी ज्वाइंट्स में लगा लीजिएगा। क्या नहीं करना है? स्वास्थ्य से लापरवाही नहीं। गुलाबी रंग शुभ, इक्यावन प्रतिशत का भाग्य है। वृषभ राशि, उलझने परेशान कर सकती हैं। धन की स्थिति आज थोड़ी सी डामाडोल रहेगी। आज आपका दिया हुआ पैसा कहीं ब्लॉक हो सकता है। आज किसी महिला मित्र का साथ कुछ हद तक रिलीफ देगा। आज के दिन यात्रा सुखद लाभदायक रहेगी। व्यापारिक फैसले आज उत्तम साबित होंगे, शुभ साबित होंगे। क्या खास करें आप आज के दिन? एक टुकड़ा गुड़ का किसी पौधे के नीचे रख दीजिएगा। क्या नहीं करना है? अगर आपकी राशि वृषभ है तो आज किसी की शिकायत ना करिएगा। लाल रंग शुभ, पैंसठ प्रतिशत का भाग्य है। mithun राशि, सही निर्णय ले नहीं पाएंगे, किसी बुजुर्ग का साथ ले लीजिएगा। आज पति पत्नी के बीच विवाद पैदा होने जा रहा है। पिता पुत्र में भी वैचारिक मतभेद गहरा हो सकता है।
नौकरी में कार्य क्षेत्र में थोड़ी सी रुकावट, थोड़ी सी उलझने परेशान करने जा रही हैं आपको। धन के लिए परेशानी आज बढ़ सकती है। आज चोट चपेट की भी संभावना बन रही है। स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है mithun के लिए। आज क्या खास करना होगा आपको? आज के दिन दूर्वा, दूब घास, ग्रीन ग्रास, छोटा सा टुकड़ा खा लीजिएगा। क्या नहीं करना mithun वालों को आज? बिना भोजन किए घर से निकलिएगा मत, नहीं तो उपवास हो जाएगा आज। हरा रंग शुभ है, साठ प्रतिशत का भाग्य है। kark राशि, बड़ी उलझने आज परेशान करने जा रही हैं। आज शादी टूट सकती है, तय होते होते टूट सकती है आज। संतान के पक्ष को लेकर के थोड़ा सा आज चिंता की बात रहेगी, आज चिंता सताएगी। पुराने किसी दोस्त से आज भेंट वार्ता हो सकती है। विद्यार्थियों का मन शिक्षा में आज अच्छा लगेगा। अगर आपकी राशि kark है तो आज नया प्रेम संबंध स्टैब्लिश हो सकता है, ये आपके लिए आज बड़ी बात है। नौकरी के लिए प्रयास आज टाल दीजिएगा, दोस्तों का साथ लेते रहिएगा। क्या विशेष करना चाहिए आज? आज छोटी अंगुली में हल्का सा मिट्टी लगा लीजिएगा, हो गया काम। क्या नहीं करना है? अगर आपकी राशि kark है तो आज क्रोध नहीं करना है। राहु चल रहा है ना आपकी राशि पर। सफेद रंग शुभ है, पचास प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। singh राशि, अच्छा दिन रहेगा, उत्तम स्वास्थ्य का आज लाभ मिलेगा। थोड़ा सा सांस की दिक्कत परेशान कर सकती है, घुटने से भी परेशान रहेंगे, लेकिन फिर भी चलते रहेंगे आप। किसी दोस्त से मुलाकात हो सकती है। singh राशि वालों के लिए आज सर्दी थोड़ी सताएगी, ध्यान दीजिएगा भाई। दिल्ली में तो हाड़ कम कपाने वाली सर्दी पड़ रही है। अब पता है, दिमाग में कई बार चलता है कि किसी को अच्छा खासा पनिश करना हो तो कपड़ा निकाल के मोटरसाइकिल बैठा दो, कहो बाबू चालीस पचास की स्पीड पे चलाओ, आदमी जिंदा नहीं बचेगा। भयानक सर्दी है यार दिल्ली में, बाप रे बाप। तो singh राशि वालों के लिए आज सर्दी सता सकती है। आज शनि का प्रभाव थोड़ा सा दूषित है, क्योंकि सेकेंड हाउस में चंद्रमा आया जो कि जलीय राशि का स्वामी है। सेकेंड हाउस हमेशा हमारे शरीर, हमारे व्यक्तित्व, हमारे मुख, हमारे आभा मंडल का परिचायक होता है। क्या विशेष करना चाहिए singh राशि वालों को? अगर आपकी राशि singh है तो आज एक पौधा कहीं लगा दीजिएगा। क्या नहीं करना है? आज ठंडा पानी मत पीजिएगा, गर्म पानी पीजिएगा। नीला रंग शुभ, उनसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। kanya राशि, नई नौकरी की संभावनाएं बन रही हैं। पुरानी समस्याओं से बाहर निकलेंगे। धन की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी। परिवार में खुशी का वातावरण रहेगा। मांगलिक कार्य संपन्न होंगे। आज बड़बोलापन थोड़ा परेशान कर सकता है। नई नौकरी की संभावनाएं तलाश लीजिएगा। व्यापार में आज 10 से 15% का इजाफा होगा। नए व्यापार की योजनाएं बना सकते हैं। किसी पुरानी समस्याओं से बाहर निकालने में कोई दोस्त ही आपकी मदद करेगा। क्या खास करना चाहिए? आज एक चुटकी हल्दी खा लीजिएगा, गुनगुना दूध पी लीजिएगा, वैसे भी एंटीबायोटिक होता है हल्दी में। क्या नहीं करना है आज आपको? आज के दिन किसी दोस्त से झूठा वादा नहीं करना। पीला रंग शुभ, तिरसठ प्रतिशत का भाग्य। tula राशि, आपके लिए आज बम बम दिन है। नई नौकरी की आज योजनाएं सफल हो जाएंगी। नई नौकरी मिल ही जाएगी। बॉस के साथ तालमेल अच्छा बैठेगा। धन की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी। प्रसिद्धि का भी संकेत अच्छा मिल रहा है। मांगलिक कार्यों में व्यस्त रहेंगे। किसी पुराने मित्र से भेंट वार्ता हो सकती है। आज प्रसिद्धि भी आज कदम चूमेगी। राजनीतिक लोगों को विशेष लाभ मिलेगा। जमीन जायदाद के विवाद से कोई दोस्त आपको आज बाहर निकालेगा। क्या खास करना चाहिए आज के दिन? आज मूली कलावा कहीं किसी पौधे में बांध दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? आज का काम कल पे नहीं टालना है। लाल रंग शुभ, इकहत्तर प्रतिशत का भाग्य। vrishchik राशि, अच्छा समय रहेगा और मित्रों के साथ ही आज कुछ समस्याओं से बाहर भी निकल आएंगे। अगर आपकी राशि vrishchik है तो आज के दिन उत्साह आपके साथ रहेगा। आत्मविश्वास पहले से ही आपके साथ रहता है, उत्साह भी आज आपके साथ रहेगा। तो कुछ काम आज अच्छे निपटा लेंगे आप। vrishchik वालों को आज धन के लिए ज़्यादा मेहनत नहीं करना है। रुपया पैसा आपके पास बहुत बढ़िया आएगा। अगर आपकी राशि vrishchik है तो चलायमान समय रहेगा, ये चलता हुआ ये समय आपके लिए ही है। इस समय को आप जितना कैश करना चाहते हैं कैश कर सकते हैं। नए व्यापार का आरंभ भी कर सकते हैं। नई योजनाओं को आज मूर्त रूप दे सकते हैं। वाहन भी बदला जा सकता है। आज जमीन का लाभ भी मिलने वाला है। vrishchik वालों के लिए क्या खास करना चाहिए आज? एक बादाम की गिरी कहीं पौधे के नीचे डाल दीजिएगा। क्या नहीं करना है? किसी अजनबी पर भरोसा नहीं करना है। बादामी रंग शुभ, अट्ठावन प्रतिशत का भाग्य। dhanu राशि, प्रसिद्धि आपके साथ रहेगी आज। आज नया जॉब दोस्त की मदद से मिलने वाली है, नई नौकरी। हो सकता है dhanu राशि वालों को आज थोड़ा सा स्वास्थ्य को लेकर के परेशान होना पड़े, तो हेल्थ पर अपने बहुत फोकस करिएगा।
धनु राशि वाले आज चलते हुए किसी ऐसे इंसान से टकराने वाले हैं जो आपकी बेहद मदद करने वाला है। आज धनु राशि वालों को पुलिस प्रशासन आदि से संभल के रहना है, कोशिश करना लड़ाई झगड़ा ना होने पाए। क्या विशेष करना चाहिए आज के दिन? अगर आपकी राशि धनु है तो आज के दिन को आप प्रॉपर तरीके से फुल एंजॉय करिएगा, मतलब आज खुश रहना है। क्या नहीं करना है आज आपको? अकेले नहीं बैठना है। काला रंग शुभ, साठ प्रतिशत का भाग्य है। कैसे बढ़ाएं आत्मविश्वास, ये आज का हमारा ब्रह्मास्त्र रहेगा। और हाँ, कल्चर वैली का सेमिनार बिल्कुल आपके बगल में गाजियाबाद में होने जा रहा है। आप उसमें सम्मिलित होकर के कल्चर वैली प्रोजेक्ट से हमारे जुड़ने का लाभ ले सकते हैं। मकर राशि की बात कर लेते हैं। विदेश से शुभ संदेश की प्राप्ति होगी आज। कोई अपना आपसे मिलने आने वाला है। बहुत दिनों के बाद एक अच्छे स्थान से मिलने का लाभ प्राप्त होगा। आज व्यापार के लिए फैसले लिए जा सकते हैं, टालिएगा मत। आज के दिन को जितना आप यूज कर सकते हैं यूज करने की कोशिश करिएगा। आलस्य थोड़ा सा परेशान कर सकता है, घुटने की दिक्कत परेशान कर सकती है। दो दिक्कतें अगर रहेंगी तो आपको इससे जूझने की हिम्मत और हौसला चाहिए। क्या विशेष करना चाहिए आज के दिन? आज के दिन किसी को एक रोटी दान कर दीजिएगा, रोटी खिला दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? आज खाली पेट नहीं रहना। स्लेटी रंग शुभ, अड़सठ प्रतिशत का भाग्य। कुंभ राशि, उलझने बहुत ज्यादा परेशान करें तो अपने आप को संभालने की कोशिश किया करिए, और ये उलझने आज आपको परेशान करेंगी तो किसी और पर आपको भरोसा नहीं करना है, किसी और पर भरोसा नहीं करना है, खुद पर ही भरोसा करिएगा। जितना स्वयं को आप मजबूत बना सकते हैं मजबूत बना लीजिएगा। कुंभ राशि वालों के लिए कुछ लड़ाई झगड़े की भी संभावना बन रही है। इधर उधर उलझने परेशान कर सकती हैं। सावधानी के साथ अपने कदम बढ़ाइए और आगे बढ़ते चले जाइए। कुंभ राशि वालों के लिए क्या विशेष करना चाहिए आज के दिन? अगर आपकी राशि कुंभ है तो आज पूरे दिन उत्साहित रहना है आपको। आज का काम कल पर नहीं टालना है। बादामी रंग शुभ, इक्यावन प्रतिशत का भाग। अंतिम राशि meen. meen राशि वालों को नई नौकरी की सौगात मिलने जा रही है। आज पेंडिंग पड़े काम को पूरा करने का समय है। कॉन्ट्रैक्ट नया मिल सकता है। फिल्मी दुनिया वालों के लिए आज विशेष लाभ होने जा रहा है। अगर आपकी राशि meen है तो आज नृत्य कला आदि में आपको विशेष लाभ मिलेगा। नया अनुबंध होगा, जिसे हम कॉन्ट्रैक्ट बोलते हैं। आज बॉस के साथ तालमेल अच्छा रहेगा। धन की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी। किसी भी रुके हुए प्रोजेक्ट को आज पूरा करने के लिए दिन महाउत्तम है। क्या विशेष करना चाहिए?
आज meen राशि वालों के लिए एक बात का खास ध्यान रखना है और वो है, आज के दिन एक गुलाब का फूल शिवलिंग पर अर्पित करके प्रणाम करें और ओम नमः शिवाय का जाप कर लीजिए। क्या नहीं करना है, अगर आपकी राशि meen है तो किसी भी बड़े के साथ उलझना नहीं। आसमानी रंग शुभ, छप्पन प्रतिशत का भाग्य है। काले तिल से कैसे आत्मविश्वास बढ़ाया जा सकता, हर घर में काला तिल मिल जाएगा, ये आज का हमारा विषय है। दबाकर वीडियो को शेयर किया करिए। ये जन कल्याण की भावनाओं के साथ जुड़ा हुआ एक मिशन है, जहां पर एक सकारात्मक ऊर्जा का संचार अनवरत चलता रहता है। जल्दी से जान लेते हैं आज की सक्सेस की। तो इस सक्सेस की को यूट्यूब के साथ साथ आप टिकटॉक पे भी पा सकते हैं महज एक मिनट में। आज हम जो बताएंगे आपको कि कैसे आज के पूरे दिन को हम बेहतर कर सकते हैं नए वर्ष के आरंभ से पहले, और इसके साथ ही साथ आज काले तिल से आत्मविश्वास बढ़ाने की कला AstroFriend Santosh Santoshi इस यूट्यूब चैनल पर मिल सकता है। तीन बार ओम बुम, बापे छोटा ऊ की मात्रा ऊपर बिंदी, तीन बार ओम बुम ओम बुम का जाप बाईं नाक दबाकर, ओम बुम ओम बुम ओम बुम, ऐसे बाईं नाक दबाकर करिए और उसके बाद आपके दिन को महाशुभ होता हुआ एंजॉय करिए। चलिए, ये तो रहा सक्सेस की। अब बात कर लेते हैं आज के भाग्याक्षर का। mesh छोटी ई, वृषभ रा, mithun गा अक्षर, kark टा, singh झा अक्षर, kanya ता, tula छोटा ऊ अक्षर, vrishchik ला, dhanu सा अक्षर, makar फा, कुंभ चा अक्षर, meen छोटा आ। ये आपका अपना शुभ भाग्याक्षर है जो 24 घंटे के लिए आपकी मदद करता है। एक सादे चौकोर कागज पर लाल रंग की इंक से लिख कर रखिए और 24 घंटे हंसते रहिए। बारी आ गई अब आज के ब्रह्मास्त्र की। बहुत स्वागत है आपका। देख रहे हैं काले तिल से कैसे हो चमत्कार, अर्थात कैसे काला तिल आपके आत्मविश्वास को बढ़ा सकता है। स्पेशल ब्रह्मास्त्र आपके सामने है। नया साल है, नए साल का आगाज हो चुका है और नए साल में ये छोटा सा उपाय आपके जीवन को कई ऊंचाइयों तक लेके जा सकता है। कैसे? आत्मविश्वास के दम पर। बहुत बड़ी चीज है आत्मविश्वास। भाग्यशालियों को ही प्रकृति आत्मविश्वास से भरपूर बनाती है। सात चुटकी काले तिल एक कागज पे रख लीजिए और फिर तीन बार सल से उल्टा वारिए, 90% काम हो गया। और फिर सामने रखकर गायत्री मंत्र का एक माला जाप करिए और फिर एक छोटे से काले कपड़े में, अब सात चुटकी है तो हल्का सा इतना सा होगा, काले रुमाल में काले कपड़े में रखकर किसी पौधे के नीचे रख दीजिए। बस इतना छोटा सा काम, बताइए कितना छोटा है। लगातार तीन दिन करना है, खाली पेट करना है, पत्थर नहीं, और इसके साथ साथ नो नॉनवेज। बस। Thank you so much, बहुत शुक्रिया आप सबका। आज तक तो गुवाहाटी में आप हमसे मिल लिए, अब कल से लगातार 5 जनवरी तक गाजियाबाद में मिल सकते हैं, और फिर 13 जनवरी से कहाँ पर, प्रयागराज कुंभ में, वहाँ पर हम आप लोग का स्वागत करेंगे जीवन के तमाम दोषों से बचने के लिए। आपके दिन की शुभ मंगल कामना। नमस्कार। क्या आप प्ले स्कूल खोलने के लिए सोच रहे हैं? क्या आपने कभी सोचा है कि कोई एक प्ले स्कूल के आप मालिक बने? यदि हाँ, तो आपके शहर में हम आपको एक मौका देने जा रहे हैं। जी हाँ, हम आपको एक फ्रेंचाइजी ऑफर करते हैं जिसका नाम है कल्चर वैली इन्फ्यूजिंग गॉड। क्या है ये, सारी जानकारी के लिए जो नंबर चल रहा है इस पर आप कॉल करिए और एक अच्छी संस्था के मालिक बनिए। हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिए।